Hello all and welcome to Recognition IAS. Geography optional classes में हम लोग देख रहे थे part number one, that is climatology का चैप्टर, और इसी में हम लोग बात करने वाले हैं आज क्लाइमेट क्लासिफिकेशन के बारे में। देखिए, क्लाइमेट क्लासिफिकेशन बहुत ही कॉम्प्लेक्स टॉपिक है और it is really very hard to understand. इसमें कुछ टर्म ऐसे होंगे जो आपको याद करने ही होंगे और रिपीटेड रिवीजन की ज़रूरत होती है। और इनफैक्ट जब आप एग्ज़ाम देने जाएं तो एक दिन पहले आप इसे रिवीजन करके जाएं, because this is very important and it is not only important for the exam, बल्कि ये कहीं पर भी आपको कैटेगराइजेशन भी लिखना होगा तो इसकी जो टर्मिनोलॉजीज वगैरह हैं वो आपको अल्टीमेटली याद ही करनी पड़ेंगे, because this is again very complex task. तो फटाफट शुरू करते हैं हम लोग। Let us start, let us complete, let us crack. But before that, these are our contact details and these are other courses. इसमें एडवांस geography कोर्स है या फिर टेस्ट सीरीज़ है, आर्ट एंड कल्चर और gs के भी टेस्ट सीरीज़ के लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसकी ज़्यादा जानकारी के लिए आप recognition I S at gmail dot com पर ईमेल कर सकते हैं या फिर आप, अ, recognition I S dot in पर विजिट करके वहाँ पर भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा ई गुरुकुल प्रोग्राम के लिए भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। And this will be a pathway for the final selection. And, uh, for more details you can drop email on recognition I S at gmail dot com. फटाफट शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक। सिलेबस वाइज अगर देखें तो we have already completed this much of our syllabus, और यहाँ पर हम लोग आज बातें करने वाले हैं weather and climate, that is the classification part. तो यहाँ पर पहले हम लोग क्लासिफिकेशन ऑफ Koeppen देखेंगे and in this video we, uh, we will specifically talk about Koeppen, और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग थॉर्नवाइट और ट्रेवार्था के बारे में भी बात कर लेंगे। इसके बाद देखिए एक टॉपिक रहेगा hydrological cycle and global climate change वगैरह के बारे में। This will be discussed in a single video. Again काफ़ी छोटा सा डिस्कशन है, ज़्यादा कुछ खास है नहीं, और इसमें देख लेंगे क्या कुछ है। और फिर अप्लाइड Climatology के पार्ट होती है जो कि कहीं ना कहीं इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड होता है। तो we will integrate all the three topics in a single video. इन तीनों को हम लोग सिंगल वीडियो में देख लेंगे। Then एक वीडियो आपकी आएगी जहां पर आपको थॉर्नवाइट और ट्रेवार्था के बारे में रहेगा, and the second video will be in which we will talk about this, uh, syllabus, this, uh, topics. ठीक है, क्लासिफिकेशन ऑफ क्लाइमेट के बारे में बात करें सो देखिए क्लासिफिकेशन ऑफ क्लाइमेट की जो चीज़ है उसमें सीन यही है कि जितने भी हमारे वर्ल्ड में क्लाइमेट पाए जाते हैं उनको कुछ किसी न किसी एक पैरामीटर के माध्यम से हम लोग इसे क्लासीफाई कर सकें, ताकि क्लाइमेट के जब क्लासिफिकेशन हमारे पास आ जाएगी तो फिर हम उस क्लाइमेट के बेसिस पे जो भी वेजिटेशन है या जो भी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है या जो भी चीज़ें हमें स्टडी करनी है बेसिकली हम लोग वो स्टडी कर सकते हैं।
So it is very important for the climate to classify. और इस क्लासिफिकेशन के लिए देखिए तीन लोग इंपॉर्टेंट हैं। एक जैसा कि Koeppen के बारे में हम लोग बात ही करने वाले हैं, इसके अलावा थॉर्नथवाइट साहब आते हैं और फिर अल्टीमेटली हमारे आ जाते हैं ट्रिवार्था साहब। तो इस तरीके से हमारे तीन लोग हैं जिन्होंने अपना क्लासिफिकेशन दिया हुआ है। तीनों के साथ एक बात खास है कि इन्होंने जो क्लाइमेट को क्लासीफाई किया है वो वर्ल्ड वाइड स्केल पर किया है। ये हो गई पहली चीज़। दूसरी, टेक्निकल तरीके से इन लोगों ने क्लासीफाई किया हुआ है। कुछ लोगों ने यहाँ पर जो पैरामीटर्स लिए हैं जैसे कि थॉर्नथवाइट वगैरह ने, यहाँ पर इन्होंने मैथमेटिकल अप्रोच लिया है जिसके बेसिस पे ये क्लासिफिकेशन की गई है। और बाकी ट्रिवार्था के लिए देखेंगे तो ये ओवरऑल सेंस में काम किए हुए हैं। इनफैक्ट आप ये बोल सकते हैं कि ट्रिवार्था का जो classification is a improvement over Koeppen classification. One by one करके सब चीज़ों को डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले हम लोग बातें करने वाले हैं Koeppen 'S Classification के बारे में। तो Koeppen classification of the world climate was published in 1918 and rectified through was published in 1953। मतलब कि धीरे-धीरे इन्होंने अपने क्लासिफिकेशन में खुद ही मॉडिफिकेशंस किए और मॉडिफिकेशन के बाद इन्होंने अपनी एक क्लाइमेट मॉडल निकाली थी। इसमें इन्होंने तीन क्राइटेरिया बेसिकली लिया, एक टेम्परेचर, दूसरा रेनफॉल और तीसरी वेजिटेशन। तो तीन तरीके से इन्होंने अपने पूरे के पूरे इस क्लाइमेट को क्लासिफाई करने में तीन पैरामीटर का यूज़ किया है। अब हम लोग जो बातें करने वाले हैं वो ऑब्वियसली यहाँ पर लिख लिख करके बातें करेंगे ताकि आपको एक आइडिया लग जाए कि एग्जैक्टली क्या चीज़ है। अब देखिए, जो हमारी Koeppen की क्लासिफिकेशन है उसमें तीन पैरामीटर्स लिए गए हैं। तो पैरामीटर के बारे में तो हम लोगों ने देख लिया। इसमें तीन तरीके की कैटेगरी भी ली गई है। एक कैटेगरी ली गई है जैसे A, B, C, D, E and H. इसके अलावा इसमें फिर और सब कैटेगरीज की गई हैं जैसे एफ, डब्ल्यू, एम। इसके अलावा और भी हैं जैसे एस हो गया या फिर डब्ल्यू हो गया। इसके अलावा टी, एफ, एम, ओके, तो टी एफ एम तो खैर हो ही चुका है। तो यहाँ पर हमारे पास कुछ इतने तरीके के सब क्लासिफिकेशंस आ जाते हैं। इसके अलावा इसमें सब छोटे से और भी क्लासिफिकेशंस हैं like H, K, small A, small B, small C. तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो हर एक अल्फ़ाबेट का अपना एक मतलब होता है। इसका मतलब क्या चीज़ होता है हम लोग देखते हैं। उससे पहले हम लोग देख लेते हैं कि आखिर में ये जो अल्फ़ाबेट्स हैं क्या इन्हें हम समझ सकते हैं या फिर इन्हें रट्टा मारना है। अब देखिए, इनको समझने के लिए आपको ये समझना है कि आखिर में Koeppen ने अगर क्लासिफाई किया होगा तो क्या सोच के किया होगा। अब देखिए, suppose this is our earth, this is our earth, यहाँ पर बीच में हमारी जो है वो इक्वेटर लाइन है, this is our equator line. अब इक्वेटर लाइन से जब हम पोल्स के साइड में जाएँगे तो ऑब्वियसली हमारी जो क्लाइमेट है लगातार वो चेंज होती जाएगी। और देखिए ऊपर नीचे दोनों ही सेम सेम सा है, तो we will discuss only on the upper side, ताकि नीचे वाला तो आप सिमेट्रिकली खुद ही एनालाइज कर सकते हैं। अब देखिए जो इक्वेटर के पास में होगा या फिर आप कह लीजिए कि ज़ीरो से जो फाइव डिग्री के नियर अबाउट में होते हैं, इनको हम लोग बोलते हैं कि they are tropical in nature. और यहाँ पर क्या होता है कि गर्मी बहुत चरम सीमा पर होती है, तो ये आप बोल सकते हैं कि दे आर हॉट क्लाइमेट्स, ये जो है वो हॉट क्लाइमेट होते हैं। इसी तरीके से अगर आप पोल पर जाएंगे तो पोल पर जो इलाका होता है, आप कह सकते हैं कि 66 से ऊपर वाला जो इलाका होता है ये एक्सट्रीम कोल्ड होते हैं। तो दीज आर एक्सट्रीम कोल्ड, मतलब बहुत ही ज़्यादा ठंडा रहेगा। और इन दोनों के बीच में अलग-अलग क्लाइमेट डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं, अलग-अलग तरीके से टेम्परेचर जो है वो डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। अब आप लोगों ने ये भी पढ़ा है कि नियर अबाउट 5 से 45 डिग्री के बीच में डिजर्टी लोकेशन होती है, तो हर जगह नहीं लेकिन बीच-बीच में यहाँ पर हमारे पास डिजर्ट्स भी पाए जाएंगे। क्लियर हो गया क्या चीज़ है। अब देखिए ए का मतलब है एक तरीके से ट्रॉपिकल इन नेचर, यानी कि हम लोग बोल सकते हैं कि ये जो लोकेशन है वो ए की लोकेशन है, जो यहाँ पर बनाया जा रहा है वो ए की लोकेशन है। देखिए थोड़ा सा हम लोग स्लो मोशन में पढ़ेंगे ताकि आपको चीज़ें समझ में जल्दी से आ जाएं और एक बार में ही समझ में आ जाए। क्लियर है? ओके, नाउ बी, अब देखिए ए से जैसे ही हम ऊपर बढ़े कौन सा आ गया, डेजर्ट्स आ गए। अब या तो डेजर्ट होगा या खुद ही ट्रॉपिकल नेचर के होंगे, तो we can say these are deserts, तो ये आपके डेजर्ट्स हो जाते हैं। वन सेकेंड, इसके अलावा जैसे ही आप ऊपर आएंगे तो एच को आप लोग गोली मारिए, एच मतलब कुछ नहीं, हाईलैंड, ठीक है, एच मतलब हाईलैंड, तो इसकी कहानी खत्म हो गई यहीं पर। अब ये हाईलैंड आपके कहीं पर भी पाए जा सकते हैं, माउंटेन इलाका हो गया या फिर प्लेटू हो गया, तो जहाँ जहाँ पर भी आपको हाईलैंड मिलेगा वहाँ पर आप सीधे हाईलैंड पुट कर दीजिए। ई का मतलब होता है पोलर, तो आपको अब ई पोर्शन भी मिल गया। तो नाउ ए बी ई, बीच में कुछ सी होगा, बीच में कुछ डी होगा, यानी कि जब Koeppen ने बेसिकली क्लासिफिकेशन किया तो उन्होंने क्या किया, इक्वेटर से वो पोल के तरफ गए और उन्होंने जैसे जैसे टेम्परेचर, जैसे जैसे रेनफॉल, जैसे जैसे वेजिटेशन मिली, अकॉर्डिंगली उन्होंने क्लासीफाई कर दिया। यानी कि बीच में एक सी आएगा, बीच में एक डी आएगा। अब जरा एक बात ध्यान से समझिएगा, यहां पर ए पर आप ऐसा तो है नहीं कि आप कहेंगे कितनी गर्मी पड़ रही है, आप यहां पर बात करेंगे कि मौसम ठंडा कौन सा है, तो यहां पर आप कोल्ड के बारे में बात करेंगे। और पोल पर अगर आप रहेंगे तो यहां पर कोल्डनेस के बारे में तो बात करेंगे नहीं, क्योंकि अगेन ये एक्सट्रीमेस्ट ऑफ द टेम्परेचर है, तो यहां पर आप वार्म के बारे में बात करेंगे। डेजर्ट में तो खैर ऐसा बात करने की बात नहीं है, क्योंकि ये तो डेजर्ट या फिर स्टेपी इसको बोल सकते हैं। अब देखिए बचा हमारे पास सी और डी। अब सी देखिए वो ट्रॉपिकल वाले साइड में शिफ्टेड है, यानी कि यहां पर हम लोग कोल्ड के बारे में बात करेंगे, और डी में चूंकि ये पोल साइड में है तो इसलिए हम यहां पर वार्म के बारे में बात करेंगे। कहने का मतलब ये है कि अगर हम लोग एक स्केल ले लें एंड uh, यहाँ पर अगर हम लोग ए देखें तो ए एक ट्रॉपिकल नेचर का है, इस वजह से ये काफ़ी ज़्यादा वार्म होगा। इस वजह से हम लोग जब भी इसकी क्लासिफिकेशन करेंगे हम लोग इसकी कोल्डनेस को लेंगे, तो हम लोग इसकी कोल्डनेस के बारे में बात करेंगे। बी के बारे में जब भी हम लोग बात करेंगे तो ये तो सीधे सीधे डेजर्ट हो गया है या फिर स्टेप प्रदेश बोल सकते हैं आप। तो यहाँ पर इसको अलग से कोई क्लासिफिकेशन यहाँ पर नहीं है because this is arid area. अब इसके बाद से जब हम लोग ई पर आएंगे तो ई हमें पता है कि ये पोलर इलाका है, इसलिए यहाँ पर एक्सट्रीम कोल्ड है, इसलिए हम लोग यहाँ पर वार्म के बारे में बात करेंगे, हॉटनेस के बारे में बात करेंगे। फिर हमारा आ गया सी और हमारा आ गया डी। सी जो है वो ट्रॉपिकल साइड में शिफ्टेड है, तो ऑब्वियसली ये वार्म इलाका होगा, इसलिए हम लोग यहाँ पर कोल्ड टेम्परेचर के बारे में बात करेंगे। और डी चूंकि ये पोलर इलाके के साइड में है, इस वजह से यहाँ पर पोलर इफेक्ट आएगा, यानी ये कोल्ड इलाका है, इसलिए हम लोग यहाँ पर जब भी क्लासिफिकेशन करेंगे तो हम लोग वार्मनेस के बारे में बात करेंगे। सो यहाँ पर आपको एक आइडिया लग गया कि what we are going to talk about. हम लोग बात करेंगे कुछ ना कुछ एक ऐसे थ्रेशोल्ड के बारे में जिसके बेसिस पे हम लोग ये कहेंगे कि ये इलाका कैसा होगा। अब जैसे यहाँ पर अगर ए के बारे में बात करें तो यहाँ पर अगर कोल्डेस्ट टेम्परेचर का भी जो टेम्परेचर है, मतलब जो एक्सट्रीम कोल्ड, यहाँ पर जो भी ए इलाके में जो टेम्परेचर सबसे ठंडा होगा, अगर वो 18 डिग्री से ज़्यादा आ रहा है तो उसको हम लोग बोलेंगे कि वो ट्रॉपिकल का एरिया है। अगर मान लेते हैं ट्रॉपिकल, अगर मान लेते हैं कि 18 से कम आ रहा है तो हम लोग उसको बोल सकते हैं कि वो सी इलाके में है। लेकिन अब देखिए ये हो गया 18 से अगर कम हो गया तो 18 से कम तो ये भी होगा, यहाँ पर भी वही केस है। Then there should be one more parameter. अब यहाँ पर जो पैरामीटर लिया गया है वो वार्म का भी लिया जाता है कि गर्मी भी पड़नी चाहिए और वो गर्मी जो है उसका टेम्परेचर 10 डिग्री से ज़्यादा रहेगा। यानी कि जो सी वाला पोर्शन है यहाँ का जो टेम्परेचर है वो 10 से 18 डिग्री के बीच में रहेगा, यानी कि जो वार्म मंथ इसका रहेगा वो 10 डिग्री से ज़्यादा रहेगा, 10 डिग्री से ऊपर मतलब 15, 20, 25, 30, 40 जितना भी आप लेना चाहें। और वही cold temperature less than 18 degree रहेगा, 18 डिग्री से ज़्यादा नहीं होगा, ठीक है। तो ये टेम्परेचर लिया गया। अब अगर आप आ जाएंगे डी पर, तो यहाँ पर जो हमारा मेन क्लासिफिकेशन वाला जो थ्रेशोल्ड होना चाहिए वो तो वार्म मंथ होना चाहिए। अब यहाँ पर जब वार्म मंथ लेंगे आप तो वार्म is here 10 degree से कम होना चाहिए। अब यहाँ पर अगर आप टेम्परेचर को 10 डिग्री से कम कर देंगे तो वन सेकेंड, या तो वन दस डिग्री से कम कर देंगे तो यहाँ पर 10 से ऊपर आ गया, अगर ये टेम्परेचर 10 से ऊपर आ गया तो वो सी में चला गया, और अगर 10 से कम रहेगा तो फिर वो डी में आ जाएगा। तो इस तरीके से आपको आइडिया लग गया कि सी और डी का किस तरीके से क्लासिफिकेशन करना है। और वही अगर ई में आ जाएंगे तो ई में तो ज़्यादा कुछ कहने की बात ही नहीं है, यहाँ पर टेम्परेचर सीधे सीधे 10 डिग्री से भी अगर कम हो जाता है तो उसको हम लोग बोलते हैं एक्सट्रीम वाला केस, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर ओके, सो डी में हम लोगों ने वार्म तो लिया ही है, कोल्ड वाला भी टेम्परेचर ले लेते हैं। तो कोल्ड का टेम्परेचर अगर लेस देन 0 डिग्री सेंटीग्रेड है, ठीक है, और, अ, वार्मनेस का मतलब ये this is, this should be more, more than 0 degree, इस वजह से यहाँ पर ये कोल्ड हो जाएगा। अब यही कोल्ड और पोलर के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पर टेम्परेचर 10 डिग्री से ऊपर है, 10 डिग्री से कम हो जाएगा तो वो पोल हो जाएगा। कोल्डनेस के बारे में आप बात नहीं कर सकते हैं कि दिस इज एक्सट्रीम कोल्ड। यहाँ पर कभी भी आप वार्म के बारे में बात नहीं करेंगे because this is extreme warm, तो यहाँ पर बात ही नहीं आएगा, यहाँ पर बात खत्म। यहाँ पर कोल्ड और वार्म दो बातें थीं, जैसे वार्म का टेम्परेचर 10 डिग्री से ज़्यादा और कोल्ड का टेम्परेचर 18 डिग्री से कम, और इस तरीके से आपने देख लिया क्लासिफिकेशन। तो इस वजह से हम लोग इसका नाम रखे हुए हैं, जैसे ए का नाम हो गया ट्रॉपिकल, इसी तरीके से बी का नाम हो गया, अ, डेजर्ट या स्टेप, सी का नाम जो है वो बोलते हैं हम लोग मीजोथर्म, दीज आर मीजोथर्म्स, और डी हो जाएगा आपका microtherms, they are microtherms. Clear हो गया। तो ये हुआ फर्स्ट लेवल ऑफ क्लासिफिकेशन, जहां पर मेनली आपको ये टेबल याद रखनी है। क्लियर। अब हम लोग आते हैं सेकंड टेबल में। अब सेकंड टेबल का मतलब ये है कि F W M S W T, ठीक है। अब देखिए जो हमारा एफ है, एफ का मतलब होता है एवर ग्रीन। एवर ग्रीन का मतलब है कि हर समय बारिश होगी, साल भर बारिश होगी, तो थ्रू आउट द ईयर यहाँ पर रेन हो रही है। डब्ल्यू का मतलब है ड्राई विंटर, तो दिस इज ड्राई विंटर, यानी कि यहाँ पर सर्दी के मौसम में ड्राई रहेगा, यानी बारिश नहीं होगी, जैसा नॉर्मल टेम्परेचर होता है वही होगा। एम का मतलब है मॉनसूनल, तो दिस इज मॉनसूनल हो गया। एस का मतलब होता है सेमी एरिड, तो दे आर सेमी एरिड। और डब्ल्यू का मतलब होता है, ये स्मॉल डब्ल्यू है, this is small W actually, और ये कैपिटल डब्ल्यू है, और ये हो जाएगा स्मॉल डब्ल्यू का मतलब हो जाएगा एरिड, ठीक है। टी का मतलब हो जाता है, ये एक्चुअली आइस कैप्स होती हैं जहां पर extreme of the extreme temperature होता है। तो यहाँ पर अलग-अलग तरीके से क्लासिफिकेशन करते हैं, but we do not need this, तो हमें ऊपर की ही चीज़ों की ज़रूरत होती है। So you can just simply skip the T part, otherwise अगर आप क्लासिफिकेशन देखना चाहें तो बिल्कुल आप देख सकते हैं। देखिए आते हैं यहाँ पर, देखिए टी होता है, इसके अलावा एक और एफ होता है, एक और एम होता है, और ये तीनों के तीनों पोलर इलाके से रिलेटेड हैं। तो all this things are related with the polar इलाका।
यहाँ पर जो एवरेज टेम्परेचर होगा, दिस इज एवरेज टेम्परेचर, वो दस से, सॉरी, ज़ीरो से दस के डिग्री के बीच में होगा। यानी आप बोल सकते हैं दिस इज सिंपली टैगा, ये हो गया टी से टैगा। अगर वही एवरेज टेम्परेचर अगर आपका और कम हो जाता है, मतलब लेस देन ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड चला जाता है, तो ये बन जाता है आपका आइस कैप्स। आई बिलीव आपको चीज़ें दिख रही होंगी, तो आइस कैप्स हो जाती है। और अगर वही एम के बारे में बात करें तो एम इज जहां पर प्रेसिपिटेशन काफ़ी अच्छा खासा हो रहा है, बारिश अच्छी खासी हो रही है, उसको हम लोग बोल देते हैं कि यहाँ पर इस तरीके का सीन है। तो ये आपको टेबल भी दिख रही होगी, टेबल समझ में आ गई होगी क्या चीज़ है यहाँ पर। अब हमारे पास थर्ड पैरामीटर आता है एच, के, ए, बी और सी। इसके बारे में भी देख लेते हैं क्या चीज़ है। एच का मतलब होता है हॉट, मतलब ये बहुत ज़्यादा ही गर्म है। के का मतलब होता है कोल्ड। अब देखिए ये दोनों के दोनों यूज होता है डेजर्ट में। अगर मान लेते हैं हॉट डेजर्ट है तो उसको हम लोग एच से रिप्रेजेंट करते हैं, अगर कोल्ड डेजर्ट है उसको हम लोग के से रिप्रेजेंट करते हैं। बचा हुआ जो ए बी सी है ये एक्चुअली टेम्परेचर पर डिपेंड करता है। टेम्परेचर का मतलब ये है, ए का मतलब है कि अगर hottest temperature more than 22 degree centigrade अगर निकल करके आता है किसी भी महीने में तो उसको हम लोग बोलेंगे ए सब कैटेगरी। वही अगर टेम्परेचर, वन सेकेंड, वही अगर टेम्परेचर 10 टू 22 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में अगर आता है तो हम लोग उसको बोलेंगे बी सब कैटेगरी। और अगर टेम्परेचर 10 से ही 22 डिग्री के बीच में आता है हम लोग उसको बोलेंगे सी कैटेगरी। फिर दोनों में क्या अंतर है? दोनों में अंतर ये है, यहाँ पर जो कोल्डेस्ट टेम्परेचर होगा वो more than minus thirty eight degree centigrade होगा और यहाँ पर जो कोल्डेस्ट टेम्परेचर होगा वो less than minus thirty eight degree centigrade होगा। यानी कि इसका बेसिस क्या है, अगर आप देखेंगे कैटेगराइजेशन, टेम्परेचर हर एक एरिया का टेम्परेचर निकाला गया है और उसके बेसिस पे कुछ थ्रेशोल्ड्स लिए गए हैं कि इस थ्रेशोल्ड से नीचे अगर होगा तो हम लोग उसको ये वाला पैरामीटर बोलेंगे, अगर इसके ऊपर जाएगा तो हम लोग ये वाला अल्फ़ाबेट बोलेंगे। अब देखिए ये आपको याद करना है, इसमें कोई ऑप्शन नहीं है, बिकॉज अब माइनस थर्टी एट या फिर एटीन डिग्री, टेन डिग्री, ये सब कोई कैलकुलेशन नहीं है। This is just a reference point और ये रेफरेंस पॉइंट आपको याद ही करना है। बाकी चीज़ें अगर आप समझ गए हैं, देख ली हैं, तो इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो आपको समझने के लिए थी वो टेबल नंबर वन थी। टेबल नंबर वन आप आसानी से समझ सकते हैं, टेबल नंबर टू भी आप आसानी से समझ सकते हैं, लेकिन जो टेबल नंबर थ्री है ये थोड़ा सा मैं कहूँगा यहाँ पर मेहनत करने वाली बात थी।
क्लियर हो गया क्या चीज़ है। अब देखिए यहाँ पर एक काम करते हैं, हम लोग कुछ कुछ पैरामीटर्स को ले लेते हैं और उसके बेसिस पे देखते हैं कि आपने क्या-क्या समझा। अब जैसे मान लेते हैं here I am writing some of the parameters like a, अच्छा one second, let me erase it and let us see what exactly we can observe. अब जैसे ए है, ए का मतलब क्या है, ट्रॉपिकल, ठीक है। अब ए के साथ बताइए क्या क्या हो सकता है, क्या एफ हो सकता है? एफ का मतलब कि यहाँ पर ट्रॉपिकल एवरग्रीन, तो बिल्कुल हर समय बारिश होती है कि नहीं होती है, एवरग्रीन यानी कि ये इलाका कैसा हो जाएगा, इस इलाके के बारे में अगर बात करें सो एक काम करते हैं, ओके चलिए यहाँ पर यहाँ लिख लेते हैं। इसके इलाके के बारे में बात करेंगे तो ये हो जाती है हमारी इक्विटोरियल प्लेसेस। जो इक्विटोरियल प्लेसेस हैं वहाँ पर हमें इसी तरीके की रेनफॉल, हर समय रेनफॉल मिलती है। वही अगर ए के साथ में अगर स्मॉल एम देखें यानी कि मॉनसूनल हो गया, और ये आपको कहाँ मिलेगा, ये इंडिया, इंडोनेशिया और बाकी जो पार्ट है इंडिया या इंडियन सब कॉन्टिनेंट बोल देते हैं, ये आपको मिल जाएगा, ठीक है। ए के साथ में अगर डब्ल्यू को देखें, स्मॉल डब्ल्यू यानी क्या है, ड्राई विंटर, तो ये बन गया ड्राई विंटर। ये इलाका कौन सा हो जाएगा, ये इलाका हो जाएगा सवाना प्रदेश, तो सवाना जो है वो यही हो जाएगा, सवाना हो गया, साउथ सूडान का इलाका हो गया, वो जनरली इसी तरीके से होता है। तो ये बन गया आपका ए के साथ का केस, क्लियर, ओके। क्या हमारे पास ए के साथ कुछ और भी पॉसिबल है? नहीं, और कुछ पॉसिबल नहीं है, क्योंकि ये सारे के सारे इलाके लगभग लगभग कवर कर लिए गए हैं इन्हीं के साथ। अब आ जाते हैं हम लोग बी पर। बी पर आ जाता है, B is a desert, desert या फिर स्टेप या फिर जिसको आप बोल सकते हैं घास के मैदान, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन हो सकता है, एक हो सकता है एस और एक हो सकता है आपका जो एच वाला पोर्शन है, B S and B you can say W. अब एस का मतलब ये है जो सेमी एरिड था, दिस इज सेमी एरिड, ठीक है। और दूसरा जो हमारे पास आता है वो आ जाता है हमारा एरिड वाला इलाका, सो दिस इज एरिड, ठीक है। ये जो एरिड वाला इलाका है ये तो प्योरली डेजर्ट डेजर्ट हो गया, जैसे कालाहारी का डेजर्ट हो गया या जितने भी डेजर्ट्स होते हैं वो यहाँ पर आ जाएँगे। यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो you can observe two things, एक एच और एक के। एच का मतलब हो गया जो हॉट डेजर्ट्स हैं, जैसे कालाहारी वगैरह ये सब जो हम लोगों ने देखा, थार डेजर्ट वगैरह हो गया। दूसरा होता है कोल्ड डेजर्ट, के मतलब हो गया कोल्ड डेजर्ट, जैसे कि पेटागोनिया हो गया या फिर हमारे इंडिया का लद्दाख हो गया, तो ये सब क्या है, कोल्ड हो जाएगा। सेमी एरिड में अगर बात करें तो यहाँ पर भी देखिए दो टाइप की आ जाएगी, एक एच एक के। एच का मतलब हो गया जो ट्रॉपिकल डेजर्ट्स हैं या ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स आप बोल सकते हैं, ग्रासलैंड जैसे प्रेरीज वगैरह, प्रेरीज तो खैर टेम्परेट होती है, लेकिन लानोज हो गया तो ये हो गया। और वहीं यहाँ पर क्या है, ये टेम्परेट ग्रासलैंड, टेम्परेट ग्रासलैंड। यहाँ पर आपकी चीज़ें हो जाएंगी लाइक लानोज हो गया, सॉरी कंपोज हो गया, या फिर आपका प्रेयरीज हो गया, डाउन्स हो गए, स्टेप्स हो गए, वेल्ड हो गया, तो ये सब आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो बी के बारे में भी आपको आइडिया लग गया क्या एग्जैक्टली चीज़ें हैं। अब हमारे पास आता है सी। सी का मतलब था मेगाथर्म। इस मेगाथर्म के बारे में हम लोगों ने ये चीज़ देख रखी थी कि टेम्परेचर जो है वो वार्म और कोल्ड दो था। वार्म वाले का temperature obviously less than 18 degree centigrade हम लोगों ने माना हुआ था, और यहाँ पर कोल्ड वाले का टेम्परेचर भी हम लोगों ने कुछ कुछ माना हुआ था, वो देख लीजिएगा आप लोग क्या चीज़ माना था हम लोगों ने, ठीक है, या फिर मैं बता ही देता हूँ, इसका टेम्परेचर जो है वो मोर देन 10 डिग्री सेंटीग्रेड माना गया था, ठीक है, ओके। इसी तरीके से डी आ जाएगी नीचे, डी में आपका, uh, this is microtherm, microtherm, और यहाँ पर भी आपका जो टेम्परेचर है वो कुछ कुछ आ जाएगा, सेकेंड, टेम्परेचर कुछ कुछ आ जाएगा, लाइक वार्म के लिए आ जाएगा और कोल्ड के लिए आ जाएगा। तो कोल्ड के लिए टेम्परेचर वन माइनस वही अगेन 18 डिग्री से कम होना चाहिए, वार्म के लिए भी लेस देन 10 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाएगा। अब देखिए सी के लिए, सी के साथ में क्या एफ हो सकता है? हमेशा बारिश बिल्कुल हो सकता है, ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल रीजन को बोल देते हैं हम लोग, this is humid sub tropical, sub tropical जो हमेशा बारिश जो है वो फेस कर रहा है। अब इसमें भी आप कैटेगरीज बना सकते हैं, A B C, A B C. A का मतलब ये हो गया जहां पे टेम्परेचर 22 डिग्री से ज़्यादा है, बी का मतलब हो गया जहां पर टेम्परेचर जो है वो 10 से 22 डिग्री के बीच में, और सी का मतलब हो गया जहां पे टेम्परेचर लेस देन, अ, मतलब 10 टू 22 डिग्री सेंटीग्रेड आ जाता है। क्लियर। इसी तरीके से सी के साथ में ही आपका एस, एस भी आ सकता है। एस का मतलब हो गया जो स्टेप वाले पोर्शन होते हैं। अब सी के साथ जो एस होगा वो कहीं ना कहीं जो हमारी ये टेम्परेट वाली ग्रासलैंड्स है इसी के बारे में आ जाएगा। तो you can say just simply कि ये और ये वाला पोर्शन दोनों एक ही है, ज़्यादा अंतर नहीं है। सिमिलरली इसी तरीके से डब्लू आ जाएगी, ड्राई विंटर। अब इस ड्राई विंटर में भी आप चीज़ों को लिख सकते हैं, जैसे सब ट्रॉपिकल मानसून वगैरह का इलाका हो गया वो यहाँ पर आ जाएगा। क्लियर। अब यहाँ पर डी के साथ में आ जाते हैं। डी के साथ में भी सेम वही एफ भी आएगा, एफ के अलावा डब्लू आएगा, डब्लू के अलावा आपका ए बी सी वाला जो पोर्शन है वो आ जाएगा, ए बी सी। तो यहाँ पर जो ए बी सी है वही यहाँ पर भी ए बी सी हो जाएगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पर चीज़ों को लिख सकते हैं कि क्या-क्या सीन हो सकता है। एक बार मैं यहाँ पर कैटेगराइजेशन फिर से कर देता हूँ ताकि आप प्रॉपरली चीज़ों को याद कर सकें, because देखिए अल्टीमेटली यहाँ पर चीज़ें याद करनी है, इसमें कोई और अदर ऑप्शन नहीं है। तो ए के साथ में हम लोगों ने देखा कि एफ हो सकता है एवरग्रीन वाला, डब्ल्यू हो सकता है ड्राई विंटर, एम हो सकता है मानसून।
फिर बी के साथ में आप आ जाएंगे तो बी के साथ में एस हो सकती है और डब्ल्यू हो सकती है। बाकी इसकी सब कैटेगराइजेशन एच के में आ सकती है, यहाँ पर भी सब कैटेगराइजेशन एच के में आ सकती है। फिर आते हैं हम लोग सी पोर्शन पर। सी के साथ में आपका एफ हो जाएगा, डब्ल्यू हो जाएगा और साथ ही साथ में एस हो जाएगा। इस एफ में भी आपका सब कैटेगराइजेशन ए बी सी ये भी आ जाएगा। डी में अगर बात करते हैं तो यहाँ पर एफ हो जाएगी और साथ ही साथ डब्ल्यू हो जाएगी। यहाँ पर एस नहीं आएगा, सेमी एरिड नहीं है, लेकिन यहाँ पर भी ए बी सी वाली जो कैटेगराइजेशन है वो भी आ जाएगी। बाकी हम लोग ई पर जब आएंगे तो ई के साथ में जो केस है, वन सेकेंड, how did, तो ई के साथ में भी यहाँ पर कुछ केसेस हो जाएंगे, like this is E. E के साथ में क्या केस हो जाएगा, जैसे टी जो टैगा वाला प्रदेश था, एफ हो जाएगा जहाँ पर आप, अ, टेम्परेचर को लेकर के देख रहे थे, और फिर एम हो जाएगा जहाँ पर आप प्रेसिपिटेशन को लेकर के चलेंगे। तो ये जो मैंने बनाया है ये आप रट्टा मार लीजिए, क्योंकि यही फाइनल क्लासिफिकेशन था Koeppen के द्वारा, और कुछ क्लासिफिकेशन नहीं है। बाकी जितनी टेक्निकलिटी थी related to the temperature and all that वो आप ऑलरेडी समझ गए हैं, वो आप चीज़ों को समझ देख लिए हैं। अब यहाँ पर Koeppen क्लासिफिकेशन में कुछ कुछ चीज़ें उसके बारे में देख लेते हैं। जो आपने समझा है वही सब चीज़ें यहाँ पर लिखी हैं, जैसे कि based on the temperature variable world climate is classified into six major group and, uh, यहाँ पर इन्होंने capital letter A to U use किया और एच के लिए इन्होंने हाईलैंड को एक्सप्रेस किया। जैसे कि ए के साथ में ये ट्रॉपिकल क्लाइमेट हो गया, इक्वेटोरियल हो गया, बी हो गया एरिड या डेजर्ट रीजन हो गया, सी के लिए मीजोथर्म्स हो जाते हैं, डी के लिए माइक्रोथर्म्स हो जाते हैं, ई के लिए हैकिस्टोथर्म या फिर इसी को बोल सकते हैं कि पोलर रीजन्स हो जाएंगे, और लास्टली एच के लिए माउंटेन रीजन या फिर हाईलैंड हो जाएगा। तो we have seen this. Now आगे इन्होंने ए टू ई को रखा और एच के लिए अलग पैरामीटर ले लिया था कि एच is something different, वो हाईलैंड है वो अलग चीज़ है, उसमें कुछ खास बातें करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी स्मॉल लेटर में इन्होंने रेनफॉल के बेसिस को लिखा, जैसे small F rainfall throughout the year evergreen वाला, स्मॉल एम मानसून हो गया, डब्ल्यू ड्राई विंटर हो गया, एस समर ड्राई हो गया। अब जैसे यहाँ पर ए एफ के लिए लिया गया है, जैसे ट्रॉपिकल ए एफ हमेशा बारिश होगी तो वेट क्लाइमेट हो जाएगा इक्वेटोरियल वाला। अब यहाँ पर कुछ कुछ चीज़ें लिखी गई हैं इसके बारे में, and, uh, the following variable use to express the degree of severity, जैसे ए बी सी डी ये रखा गया है टेम्परेचर को लेकर के स्मॉल वाला, जैसे कि वही हमारा जो बाईस डिग्री से ज़्यादा हो गया, दस से बाईस डिग्री के बीच में एंड ऑल that. ए का मतलब सिंपली जो टेम्परेचर, uh, हॉट है, जैसे बाईस डिग्री से ज़्यादा अगर हो जाएगा तो उसको हम लोग स्मॉल ए बोलेंगे। बी का मतलब है वार्म, जहाँ पर टेम्परेचर दस से बाईस डिग्री के बीच में है और जो कोल्डेस्ट मंथ है उसका temperature minus thirty eight degree centigrade से ज़्यादा है। और सी का मतलब हो गया कि ये जो कोल्ड वाला टेम्परेचर था, मतलब दस से बाईस डिग्री ही होगा, लेकिन कोल्ड वाला temperature less than thirty eight degree centigrade चला जाएगा। बाकी डी का मतलब हो गया समर। इस एस, जो एस है उसका मतलब है स्टेप या सेमी एरिड, डब्ल्यू का मतलब है डेजर्ट, ठीक है, टी का मतलब हो गया टुंड्रा एंड, uh, एफ का मतलब हो गया आइस कैप, और इस तरीके से चीज़ें हो गई। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल लिया गया सी एफ ए, सी का मतलब हो गया कि ये माइक्रोथर्म है, एफ का मतलब हमेशा बारिश होगी और ए का मतलब टेम्परेचर जो है वो 22 डिग्री से ज़्यादा होगा। यानी कि इलाका कैसा हो गया, ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल, जिसका average temperature minus twenty two degree से ज़्यादा है, जो कि इसको ए वाला पोर्शन बता दिया। सी ने बता दिया ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल होगा, सी एफ ने बता दिया। तो इस तरीके से आप निकाल सकते हैं कि कौन से कौन से इलाके आ रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल जो भी इलाके ए ट्रॉपिकल के बारे में बात करें, जो भी इलाके ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और कैप्रिकॉन के बीच में है उसको हम लोग ट्रॉपिकल ह्यूमिड क्लाइमेट बोलते हैं। अब यहाँ पर एफ भी आ सकता है, डी, डब्ल्यू भी आ सकता है और एम भी आ सकता है, यानी कि हमेशा बारिश, ड्राई विंटर और मानसूनल। तो ये तीन इलाके यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ पर जो भी एनुअल रेंज ऑफ टेम्परेचर होगा वो रिलेटिवली लो होगा, डिफरेंस काफ़ी कम होगा और रेनफॉल जो है वो हाई होती है। इसको तीन कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, जैसे ए एफ हो गया, ए एम हो गया और ए डब्ल्यू हो गया। तो इसके बारे में we have already seen. Similarly अगर बी के बारे में बात करें जो कि डेजर्ट और सेमी एरिड एरियाज हैं, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो वेरी लो रेनफॉल होती है क्योंकि पानी नहीं है। यहाँ पर जो डिस्ट्रीब्यूशन है, एक्सटेंशन जो है वो 15 टू 60 डिग्री के बीच में है और इसी के बेसिस पे इसे एस और डब्ल्यू में डिवाइड किया जा सकता है, डेजर्ट और ग्रासलैंड के बेसिस पे। जो ड्राई क्लाइमेट होते हैं दो तरीके से हो सकते हैं, जैसे कि we have seen. यहाँ पर बी एस और बी डब्ल्यू, बी एस जो है वो 15 टू 20 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में हो जाए, मतलब 20 डिग्री के नॉर्थ एंड साउथ हो जाएगा लैटिट्यूड, और जो बी डब्ल्यू है वो 20 टू 30 डिग्री के बीच में हो जाएगा, जो कि अगेन याद करने वाला पोर्शन है। सी के बारे में बात करें तो ये ऊपर और आ जाइए, बी के ऊपर आ जाएंगे तो ट्रॉपिकल में ही ज़रूर है, लेकिन ये, अ, थोड़ा सा ऊपर है, यानी कि ठंड का मौसम भी यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ पर वार्म समर है एंड माइल्ड विंटर रहेगा, हल्का हल्का रहेगा। बाकी यहाँ पर डब्ल्यू एस एफ इस तीन पार्ट में आप डिवाइड कर सकते हैं और ए बी सी के बेसिस पर भी आप डिवाइड कर सकते हैं। This kind of scene you can see, this kind of classification of climate you can see in this micro sorry megatherm में आप देख सकते हैं। बाकी डी आ जाएगी, that is the microtherm, और यहाँ पर आपको स्नो मिलेगा क्योंकि इलाका थोड़ा सा पोलर साइड में चला गया है। 40 टू 70 डिग्री के अराउंड में इसका लैटिट्यूडनल वेरिएशंस है। दो तरीके के मिलेगा, D F and D W, जहाँ पर रेनफॉल होगी यानी ह्यूमिड विंटर हो जाएगा, और डी डब्ल्यू यहाँ पर ड्राई विंटर हो जाएगी। क्लियर। नाउ इसके बाद से हमारा ई आ जाएगा पोलर इलाका जो कि 70 डिग्री के ऊपर में है, और यहाँ पर दो चीज़ें हैं, tundra and the ice caps. Lastly H आ जाती है जो कि माउंटेन इलाका या जो भी हाईलैंड्स है, प्लेटू है, वहाँ पर ये मिल जाती है, और यहाँ पर प्रेसिपिटेशन अलग-अलग तरीके का हमें मिल सकता है।
यह आप देख सकते हैं वर्ल्ड मैप है और यहाँ पर अगर हम लोग इसे डिस्ट्रीब्यूट करना चाहें अलग-अलग तरीके से तो वी कैन सी कि सबसे पहले हम लोग ए एफ लिख लेते हैं। तो हमें ए एफ कुछ इस इलाके में मिलेगा, ए एफ यहाँ पर मिलेगा, ए एफ, ठीक है। फिर उसके बाद से अगर हम ए एम लिखना चाहें मॉनसूनल तो हम लोग ये लिख सकते हैं कि दिस इज़ ए एम, यहाँ पर भी ए एम, ठीक है, कुछ पोर्शन यहाँ पर भी ए एम मिल जाएगा, क्लियर। इसके अलावा अगर हम लोग ड्राई विंटर पे आ जाएं तो हम लोग ए डब्ल्यू ऊपर लिख सकते हैं, ड्राई विंटर है। इसी तरीके से चाइना में भी ए डब्ल्यू हो जाएगी, चाइना टाइप में आ जाएगा। बाकी ए डब्ल्यू इधर आपको मिल जाएगा, ठीक है, ए डब्ल्यू मिल जाएगा। ए एम भी यहाँ पर कुछ पोर्शन में मिलता है और ए एफ इधर मिल जाएगा आपको थोड़े से छोटे पोर्शन में। बी के बारे में बात करें तो हमें पता है कि इंडिया में बी एस मिलेगा। इसी तरीके से यहाँ पर भी अगर आप आ जाएंगे तो बी एस मिलेगा, यहाँ पर बी के मिलेगा, B W sorry B W K मिल जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से B S H, B S H ये सब मिल जाएंगे। यहाँ पर हमारे पास बी डब्ल्यू के मिल जाएगा क्योंकि लद्दाख है। तो इस तरीके से आप डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। यहाँ पर हम लोग अगर देखेंगे तो this is the scene that you can observe. A F के बारे में आ जाएंगे तो देखिए ये वाला इलाका ए एफ है, दिस इज़ ए एफ, यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा ए एफ। बाकी यहाँ पर ए एफ आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी ए एम के बारे में आ जाएंगे तो ये देखिए ए एम का इलाका है, दिस इज़ ए एम, यहाँ पर भी कुछ कुछ पोर्शन में आपको ए एम मिल जाएगा। बाकी इंडिया में आपको ए एम अच्छा खासा मिल जाएगा। बाकी ए डब्ल्यू के बारे में आ जाएंगे तो देखिए यही नेबरहुड में आपको ए डब्ल्यू यहाँ पर भी मिल जाएगा, ए डब्ल्यू यहाँ पर भी आपको मिल जाएगा, इंडिया में भी ए डब्ल्यू आपको मिल जाएगा, इस इलाके में भी ये, ये दिस इज़ ए डब्ल्यू यहाँ पर भी मिल जाएगा, दिस इज़ ए डब्ल्यू इलाका यहाँ पर भी मिल जाएगा, ठीक है। बाकी आप ए एस के बारे में आ जाएंगे तो यही नेबरहुड में ही आपको ए एस भी मिल जाएंगे। B S, B S, H, B S H, B S K ये सब आपको जो होता है डेजर्टी इलाके मिल जाएंगे, जो कि आप देख सकते हैं पूरा डिस्ट्रीब्यूटेड है। यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे गोबी का डेजर्ट हो गया, अरेबियन पेनिनसुला हो गया, यहाँ पर आपका मोहावी डेजर्ट वगैरह हो गया, पेटागोनिया वगैरह हो गया, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। बाकी सी के पोर्शन में अगर आप आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको सी में देखने को मिलेगा कि ये जो इलाका है वो सी का इलाका है। सिमिलरली साउथ में भी आ जाएंगे तो ये इलाका जो है वो सी के इलाके आपको देखने को मिल जाएंगे। क्लियर हो गया। बाकी इसी तरीके से डी आप ऊपर चले आइए, डी के पोर्शन में मिल जाएगा, उसके ऊपर में चले जाएंगे तो आपको ई का पोर्शन मिल जाएगा। तो ये क्लासिफिकेशन आप देख सकते हैं और खुद से भी आप बना सकते हैं। थोड़ी सी क्लाइमेट की आपको जानकारी की ज़रूरत है। We have already discussed the different type of biomes, different type of climate, जैसे कि मेडिटेरेनियन एंड ऑल दैट। उसके लिए एक पीडीएफ भी थी and, um, you must have seen that thing. तो इस वजह से वहाँ से आपको अगर वो पढ़े रहेंगे, वो समझे रहेंगे तो आपको ये क्लासिफिकेशन बहुत ही ईजिली समझ में भी आ जाएगा। समझने के बाद में कुल अल्टीमेटली आपको यही बातें समझ में आई होंगी कि यहाँ पर मारना है रट्टा, कोई अदर ऑप्शन नहीं है। And, uh, in fact the geographers भी जो हैं वो भी इस चीज़ को याद ही किए रहते हैं। In fact they have the manuals and based on that they classify the climates.
इंडिया के बारे में अगर देखा जाए तो इंडिया में अगर एक ओवरऑल सिस्टम देखेंगे सो ओवरऑल तो आप ये बोल सकते हैं कि यहाँ पर ए एम टाइप की ही क्लाइमेट पाई जाती है ओवरऑल सेंस में। लेकिन अगर इसे सब रीजनल लेवल पे बात करें या फिर कह लीजिए माइक्रोस्कोपिक लेवल पे जब बात करेंगे तो हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट टाइप की क्लाइमेट्स यहाँ पर अकॉर्डिंग टू the Koeppen आ जाती है और यहाँ पर नियरली हर एक तरीके की क्लाइमेट आपको मिल जाएगी, भले वो पॉइंट फॉर्मेट में मिले लेकिन यहाँ पर मिल जाती है। तो India has nearly all the type of climate classified by Koeppen as Tropic of Cancer passes nearly the middle of the India and half of the India has a tropical climate, that is the A वाला portion, and other half is subtropical, जहां पर आप B, C, D, E हर तरीके की चीज़ देख सकते हैं। The deserts in the western part of the shadow zone of Western Ghat, ये बी वाला पोर्शन दे देता है, और हिमालयन सिस्टम में अगर आप जाएंगे तो पोलर इलाका यानी ई वाला पोर्शन दे देता है। तो इस तरीके से अगर आप देखेंगे यहाँ पर आपको ई पोर्शन मिल जाएगा, यहाँ से बीच से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर गुजर रही है तो इसके ऊपर इसके नीचे आपको ए पोर्शन मिल जाएगा, यहाँ पर जगह जगह पर आपको बी मिल जाएगी, जैसे कि बीच में एक जे बनता है अगर आप मैप ध्यान दिए हो, बाकी यहाँ पर भी बी आपको मिल जाएगी, बाकी यहाँ पर सी, डी और बाकी ई तो खैर ऊपर है ही। तो इस तरीके से हमारे क्लासिफिकेशंस हो जाते हैं। जैसे अगर एक एक करके क्लासिफिकेशन के बारे में बात करें, लाइक वेस्टर्न घाट, यहाँ पर आपको पता है कि एवरग्रीन टाइप की बारिश होती है तो ए एफ यहाँ पर हो जाएगा। तो it lies in the tropical region, hence category A, tropical rain forest है इसलिए स्मॉल एफ हो जाएगा। और साथ ही साथ में कुछ पार्ट में आप बोल सकते हैं कि ए एम भी आप ले सकते हैं because this is monsoonal. Clear हो गया क्या चीज़ है। डेक्कन प्लेटू में अगर आ जाएंगे तो डेक्कन में क्या है कि अगेन ए पोर्शन आ जाएगा, लेकिन यहाँ पर डेजर्ट्स हैं, डेजर्ट होने के कारण से अब ए नहीं बोलेंगे आप, आप इसे बोलेंगे बी। एंड ड्राई विंटर है तो यहाँ पर कैटेगरी आप ए डब्ल्यू भी लिख सकते हैं कुछ पोर्शन में, और जहाँ पर डेजर्ट्स हैं वहाँ पर आप इसे बी एस लिख सकते हैं, बी एस एच बल्कि लिखेंगे। कोरमंडल के बारे में अगर आ जाएं तो यहाँ पर भी क्लाइमेट जो होती है वो स्टेप टाइप मतलब कि ड्राई समर टाइप की आ जाती है, तो यहाँ पर इस तरीके का कोरमंडल कोस्ट आप लिख सकते हैं क्योंकि बारिश यहाँ पर ज़्यादा कुछ खास नहीं होती है, तो यहाँ पर इस तरह की चीज़ें आ जाएंगी। बाकी desert and sub tropical desert में आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको अलग अलग तरीके की क्लाइमेट्स मिल जाएंगी, जैसे कि आपका राजस्थान, राजस्थान में आप बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू लिख सकते हैं या फिर एरिड टाइप की है, जैसा भी आपको ज़रूरत रहेगा accordingly you can write it. दूसरा सेमी डेजर्ट जो होते हैं वहाँ पर बी एस एच डब्ल्यू या फिर जो है बी डब्ल्यू इस तरीके से आप लिख सकते हैं। गंगा ब्रह्मपुत्रा का मैदान पे अगर आ जाएंगे तो ये सी कैटेगरी हो जाती है क्योंकि यहाँ पर टेम्परेचर कुछ खास नहीं होता है और साथ ही साथ में बारिश भी होती है। तो बारिश है, सी है, तो एफ तो खैर एस एच नहीं पाया जाएगा, लेकिन एस और डब्ल्यू मिल जाएगा और ए बी सी भी इसकी मिल जाएगी, क्योंकि जैसे जैसे आप ऊपर जाएंगे वैसे वैसे यहाँ का टेम्परेचर जो है वो डाउन होते आता है। वही अगर बात करते हैं जम्मू कश्मीर में, तो जम्मू कश्मीर का इलाका जो है वो पोलर साइड का इलाका आ जाता है, ठंड काफ़ी ज़्यादा है because of the presence of Himalayas. Ladakh में जाएंगे तो लद्दाख में again this is a kind of you can say कि डेजर्ट है, और ये बी, you can say कि बी डब्ल्यू के वाला डेजर्ट हो जाएगा जहाँ पर कोल्ड डेजर्ट मिलती है। लास्टली अगर देखेंगे तो we have Arunachal Pradesh and Sikkim, जहाँ पर जो कैटेगरी है वो डी टाइप कैटेगरी आ जाती है, क्योंकि यहाँ पर अगेन लैटिट्यूड ऊपर चला गया है। दिस इज़ द एरिया, ये एरिया आ जाता है। अब यहाँ पर दो चीज़ें, एक तो हिमालयाज़ है और दूसरा इसकी लैटिट्यूड भी है, तो इस वजह से हमें यहाँ पर रेनफॉल्स भी मिल जाते हैं और कैटेगरी भी हमारी थोड़ी सी विंटर टाइप की यानी कि ठंड वाली आ जाती है। Fewer influences of ocean, continentality type and the climate with very harsh winter, यहाँ पर चीज़ें आ जाएंगी, रेनफॉल हो जाएगा। Having an average temperature of the warmest 3 month is more than 10 degree centigrade. So this is all for today, and, uh, we have seen Koeppen classification is a very detailed manner. रट्टा मारना है, रट्टा मारने के लिए टेक्निक भी आपको बता दी गई है और टेबल भी बता दी गई है, उसे याद कर लीजिएगा। एक टेबल को याद करने के बाद अगर आपके क्वेश्चंस हो जा रहे हैं और बाकी चीज़ें सॉल्व हो जा रही हैं तो वो रट्टा मारना भी एक तरीके का कंसेप्ट होता है। तो हमारे अथक परिश्रम के बाद फिर हम लोगों ने एक Koeppen 's Classification ख़त्म किया। This is the most challenging classification and most challenging concept for this geography optional. अभी हमारी ये जो, अ, चैलेंज है वो ख़त्म नहीं हुआ, अभी हमारा थॉर्नवाइट और त्रिवार्था बचा है और उसको हम लोग देखेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर में। अगर आपको कोई डाउट होता है तो you can reach us by using the methods. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye and thank you so much.